जो नरेंद्र MODI ये कह रहा था मैं पिछड़ा हूँ, पिछड़ों में भी अति पिछड़े हैं। नरेंद्र MODI जी अब तो बता दीजिए, JANTAR MANTAR पे बोलने देते तो आज हम PARLIAMENT में नहीं जाते। अरे बेशर्मो, ये तो बता दो कम से कम, तुमने चार घंटे पहले जब ये अंदर PARLIAMENT में गए थे तब तो अमित शाह की पुलिस ढंग से जांच नहीं कर पाई, और अब ये गोदी मीडिया जो है तमाम तरीके की बातों को उछाल रही है। अरे बेशर्मो, जो नहीं थे ना उसको भी निकाल दिया, तो कम से कम कुछ तो डेमोक्रेसी की, कुछ तो इस PARLIAMENT की लाज रख लेते। और दो करोड़ नौकरी आपने कही थी, पंद्रह लाख की बात हम भूल जाते हैं, क्योंकि आपका जो वो है ना वो मोटा, उसने कहा था कि वो तो जुमला है। किसी को कितना ही समस्या हो, उन्होंने जब से सोलह से इन्होंने बैन करा है, चौदह से इनकी सरकार आई है, आज तक कोई भारत देश का एक व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि जो बड़े बड़े जो गोदी मीडिया के चैनल है उन्होंने कभी JANTAR MANTAR कवर करा हो। इन्होंने क्या क्या हमारे साथ विश्वासघात करके ये बार बार जनता को ठग के सत्ता में जा रहे हैं।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से तेरह दिसंबर को संसद के अंदर दो लोग घुस जाते हैं और कलर बॉम्ब फेंक देते हैं और उसके बाद बोला जा रहा है पंद्रह जो सांसद ही है उनको बर्खास्त कर दिया गया है। कहा जा रहा है कि हंगामा मचाने के लिए और जो कुर्सी का अपमान करने के चक्कर में बर्खास्त कर दिया गया है। और यहाँ तक कि सोचिए, जो उसमें से एक सांसद था ही नहीं, उस तक को बर्खास्त कर दिया गया। ये किस तरीके की राजनीति करी जा रही है, इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं RAMFAL जी। सर, क्या कहेंगे कि उसमें से एक सांसद था ही नहीं, उस तक को बर्खास्त कर दिया गया है?
देखिए, ये सरकार जो है लगातार इस तरह के काम करती आई है, कोई नया काम इन्होंने नहीं किया जो इस पे चर्चा करी जाए, क्योंकि इनको इतना ही ज्ञान नहीं है कि कौन कौन लोग PARLIAMENT के अंदर आज आए हैं और किसको आपने बाहर किया है, और सब पंद्रह के पंद्रह जो सांसद नहीं होते उनको भी बाहर कर देते हैं। तो ये तो बिल्कुल मतलब क्या बताएं, इनकी दिमाग की जो हालात है वो खराब हो चुकी है और इनको अब चुनाव ही चुनाव दिखाई देते हैं, चुनाव के अलग कुछ इस देश के अंदर दिखाई नहीं देता। चुनाव जब से छत्तीसगढ़ के अंदर, राजस्थान और मध्य प्रदेश में इनका मुख्यमंत्री इन्होंने बनाए हैं, इनको बिल्कुल बुद्धि खराब हो चुकी है और उसी को लेकर के ये इस तरह के अनर्गल बयान देना और PARLIAMENT के चुने हुए प्रतिनिधियों को, विपक्ष के लोगों को बोलने नहीं देना, उनको बाहर निकाल देना, ये बहुत निंदनीय बात है।
पर उनका कहना है ना कि वो हंगामा मचा रहे थे, सीट तक का अपमान कर रहे थे, तभी उनको बर्खास्त करा गया है।
देखिए, कोई हंगामा नहीं मचाता इस देश के अंदर, सबको अपनी बात कहने का राइट है। जब आप बात कहने नहीं दोगे, आपके अंदर इतनी ताकत, इतनी मेजोरिटी से आप हो, तो सारे के सारे सांसद बाहर चले जाएं। और इन्होंने जो PARLIAMENT के अंदर पास करना है, ये आराम से करते रहें। ये देश के अंदर दुर्भाग्य है कि दूसरे डेमोक्रेसी, चाहे वो तो पंद्रह की बात, चाहे दो PARLIAMENT के मेंबर क्यों नहीं हों, उनको भी बोलने का हक होना चाहिए, उनकी बात सुननी चाहिए। लेकिन ये तानाशाही सरकार है, फांसीवादी सरकार है, ये नहीं चाहती कि इस देश के अंदर ऐसे कोई हमारे सामने गर्दन तान के कोई बात कहे। क्यों नहीं बोलने देंगे? देखिए, जो बच्चे, जो छात्र PARLIAMENT के अंदर गए थे, वो क्यों गए? इस देश की गोदी मीडिया लगातार सवाल पर सवाल दागे जा रही है। कोई खालिस्तानी बता रहे हैं, कोई पाकिस्तान से कनेक्शन बता रहे हैं, कोई जो है ना उनको बाहर से फंडिंग आ रही है, इस तरह के सवाल उठा रहे हैं जैसे इनको पहले से पता था। अरे बेशर्मो, ये तो बता दो कम से कम, तुमने चार घंटे पहले जब ये अंदर PARLIAMENT में गए थे तब तो अमित शाह की पुलिस ढंग से जांच नहीं कर पाई, और अब ये गोदी मीडिया जो है तमाम तरीके की बातों को उछाल रही है और ये नहीं बता रहे कि वो कहने क्या गए थे। वो नरेंद्र MODI ने जो कहा था दो करोड़ नौकरियां, वो नौकरियों की बात कहने गए थे। नरेंद्र MODI अमित शाह को ये कहने गए थे जो शिक्षा के बजट जो घटाए हैं उनको आप ध्यान रखिए। भाई जब दो करोड़ नौकरियों की आप बात करोगे तो क्या हम राहुल गांधी के पास, सोनिया गांधी के पास या किसी और के पास, लालू के पास जाएंगे क्या मांगने के लिए? जब आप क्या है, आपकी सत्ता है तो सवाल आपसे होंगे। अब आप PARLIAMENT में क्यों गए वो बच्चे? अगर इस देश की राजधानी के अंदर अगर JANTAR MANTAR एक ऐसी चीज थी जहां तमाम इस देश के लोग आकर के अपनी बात को कहा करते, और चाहे महीना लगे, चाहे दो महीने लगे, चाहे छह महीने लगे, नीचे चौकीदार से लेके और प्रधानमंत्री और गृह मंत्री तक वो मुलाकात कर सकते थे, अपनी समस्याओं को रख सकते थे। लेकिन चौदह में आने के बाद में इन्होंने सोलह में जो JANTAR MANTAR पे जो सुप्रीम कोर्ट का या किसी का और बहाना लेकर के आज ये हालात कर दिए कि आपको कितने आदमी आएंगे, तीन सौ नहीं आएंगे, तीन सौ कह रहे चालीस आदमी से ज्यादा परमिशन नहीं है। और परमिशन कितनी, दो घंटे की, ढाई घंटे की, मतलब आप कहीं पर भी बोलने नहीं दो। वो कह रहे जी तीन सौ आदमी आएंगे तो रामलीला मैदान जाओ। भाई रामलीला मैदान मजदूर जो होगा, छात्र जो होगा, महिलाएं जो होंगी, वो कैसे रामलीला मैदान? दो महीने तो उसकी बुकिंग में जूते टूट जाते हैं और उसके बाद बुकिंग मिले या ना मिले वो कोई पक्का नहीं है। तो एक डेमोक्रेसी के अंदर हमारी बात कहने का संसार, यहाँ ये JANTAR MANTAR था, लेकिन इन्होंने यहाँ से बंद कर दिया, बोलने नहीं देते। तो एक ही रास्ता बचा था कि PARLIAMENT में जा करके जो JANTAR MANTAR पे गोदी मीडिया किसी को कितना ही समस्या हो, उन्होंने जब से सोलह से इन्होंने बैन करा है, चौदह से इनकी सरकार आई है, आज तक कोई भारत देश का एक व्यक्ति ये नहीं कह सकता कि जो बड़े बड़े जो गोदी मीडिया के चैनल हैं उन्होंने कभी JANTAR MANTAR कवर करा हो। या अगर ये JANTAR MANTAR को कवर करने वाले हैं तो ये छोटे छोटे जो यूट्यूब के जो साथी हैं, जो बेरोजगार युवा है, वो कहीं ना कहीं दस हजार, पचास हजार, लाख, दो लाख, करोड़, दो करोड़ लोगों तक हमारी बात पहुंचाने का काम करता है।
तो ये तो ये कहाँ तक सही है कि रोजगार के लिए आप संसद में घुस जाएंगे, वो भी इस तरीके से जहाँ पे एक फोन ले जाना तक अलाउड नहीं होता है, वो कलर बॉम्ब लेके घुस गए हैं।
तो ये बताइए, और हम जाएं कहाँ और कहाँ जाएं? जब आप यहाँ जाने नहीं, यहाँ बात कहने नहीं देते हो, तो एक ही जगह है, वो है देश की PARLIAMENT. और PARLIAMENT के अंदर विपक्ष के सांसदों को बोलने नहीं देते हो, तो भाई आम जनता की जुबान कैसे बंद करोगे? अगर कोई बोले तो उसको आप जो है वो बम, अरे वो जो कलर बम जो था वो पूरी दुनिया ने देख लिया। अब भी ये पता नहीं कितने षड्यंत्र के तहत गोदी मीडिया लगातार सवाल पे सवाल करे जा रही है। और ये देख लेना, ये जो इन्होंने इनको ऊपर जो झूठे आरोप लगाए हैं, झूठे आरोप है, आप नौकरी दे देते ना, नौकरी दे देते इन छात्रों को, तो ये क्यों PARLIAMENT में जाते? आपने जबरदस्ती पास दिया है और जबरदस्ती गए, और गए किसके बच्चे हैं? हम तो ये कह रहे हैं, एक तो मिठाई बनाने वाला, दूध बेचने वाले के बच्चे, और एक जो लकड़ी का काम करने वाले, और कुछ दिहाड़ी मजदूरी जो बिल्कुल जो छोटा छोटा, जो बिल्कुल जो नरेंद्र MODI ये कह रहा था मैं पिछड़ा हूं, पिछड़ों में भी अति पिछड़े हैं। नरेंद्र MODI जी अब तो बता दीजिए, JANTAR MANTAR पर बोलने देते तो आज हम PARLIAMENT में नहीं जाते। और दो करोड़ नौकरी आपने कही थी, पंद्रह लाख की बात हम भूल जाते हैं, क्योंकि आपका जो वो है ना वो मोटा, उसने कहा था कि वो तो जुमला है, हम वो तो जुमला मान लेंगे, लेकिन नौकरियों पर कोई कंप्रोमाइज नहीं करेगा। शिक्षा का बजट आपने घटाया, और इसी JANTAR MANTAR पे हरियाणा की बेटियों को आपने किस तरीके से इस PARLIAMENT का उद्घाटन करने के लिए सारे का सारा फोर्स लगाई, और उन बेटियों को भी आपने किस तरीके से पीटा और राष्ट्रीय झंडा को जमीन पर घसीटने का इस अमित शाह की पुलिस ने किया। ये तमाम इस देश के लोग जानते हैं कि देश के अंदर क्या षड्यंत्र चल रहा है। जो बोलेगा उसी को मुकदमा दर्ज होगा और उसी को जेल में डालेंगे। लेकिन मरने से अच्छा है कि जिस तरह इन बच्चों ने किया है, कम से कम इस देश के आम नागरिक के लिए अपनी आवाज बन करके जेल जाएं।
ऐसे कायरता में कहीं ना रहें, ताकि इस आने वाली पीढ़ियों को भी पता लगे कि भगत सिंह तो बनना पड़ेगा और अपने घर में बनना पड़ेगा, ना कि दूसरे घर में। ये तमाम जितने जो षड्यंत्र रचे थे इन्होंने खुद ने रचे हैं और इसका खामियाजा आज जो खाप पंचायतें हो, चाहे चाहे इस देश के किसान हो, चाहे मजदूर संगठन हो और चाहे तमाम और महिलाएं, तमाम साथियों को रोड पे आना चाहिए ताकि ये पता लगे कि इन्होंने क्या क्या हमारे साथ विश्वासघात करके ये बार बार जनता को ठग के सत्ता में जा रहे हैं।
लेकिन लगातार ये भी बोला जा रहा है कि जो CONGRESS पार्टी के लोग हैं वो राजनीति कर रहे हैं, संसद में चूक हुई है और वो प्रदर्शन करने पे उतर आए हैं, जांच करने तक का समय नहीं दिया है और साथ ही साथ अमित शाह मुर्दाबाद के भी नारे लगा रहे हैं और और कह रहे हैं कि अमित शाह को इस्तीफा देना चाहिए।
देखिए देखिए बिल्कुल अमित शाह को इस्तीफा देना चाहिए। भाई मेरी पुलिस तो है नहीं, पुलिस अमित शाह की, जब पुलिस अमित शाह की है तो जवाबदेही भी अमित शाह की है। और एम पी किसका? वो बी जे पी का। बी जे पी का एम पी को तो निकालना नहीं है, लेकिन आपने तमाम एक्टिंग ऐसे करी, विपक्ष के सांसद जो बोल रहे थे उनको चुप करा के उनको बाहर निकाल दिया। अरे बेशर्मो, जो नहीं थे ना उसको भी निकाल दिया। तो कम से कम कुछ तो डेमोक्रेसी की, कुछ तो इस PARLIAMENT की लाज रख लेते। अगर आप रोजगार दे देते तो आज इस देश के बच्चे PARLIAMENT में जाकर के रोजगार की बात नहीं करते। लेकिन ये लड़ाई है।
तो आप लोग तो प्रदर्शन नहीं करते ना, जांच हो रही थी, रुक जाते थोड़ी देर।
नहीं नहीं, क्यों रुक जाते? रुके क्यों जब आपका कोई भी वादा आपने पूरा नहीं करा? आप सारे के सारे षड्यंत्र करते हो। जितने षड्यंत्र करके इस देश को कितना कर्जे में है ये वो लोग जानते हैं जो राजनीति के गलियारों में रहते हैं। जो आम भोला भाला किसान, मजदूर, दिहाड़ीदार, खेत में काम करने वाला जो है उसको क्या पता बेचारे को। उसको तो जो नरेंद्र MODI की I T cell और जो गोदी मीडिया के लोग जो परोस देंगे वही उनके लिए सत्य है। जो धरातल पे जो फैक्ट फाइंडिंग करता है उन लोगों को इस बात का पता है कि देश की राजधानी के अंदर अघोषित इमरजेंसी लग चुकी है। मजदूर, किसान, कमेरे वर्गों की बात करने वाला कोई है नहीं। अगर कोई बात करेगा तो उस पर इस तरह की संगीन धाराओं लगा करके जेलों में डालने का काम करेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखा आप लोगों ने किस तरीके से जो भाजपा सरकार है वो राजनीति कर रही है। पंद्रह सांसदों को सांसदों को बर्खास्त करा है, लेकिन साथ ही साथ वो सांसद जो संसद में था ही नहीं उस तक को बर्खास्त करा है। मतलब अब बोलने पर भी लोगों को बर्खास्त कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ कह रहे हैं कि ये लोग कुर्सी का अपमान कर रहे थे, ये किस तरीके की राजनीति कर रहे हैं और क्या कहना चाह रहे हैं वो तो आप लोगों को स्पष्ट भाषा में रामफल जी ने समझा ही दिया। बाकी आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।